नमस्कार दोस्तों तो देखिए abua awas yojana का यह एक न्यू फॉर्म है। इसमें जो है एक जो पेज है वो ऐड किया गया है। तो आपको जो है न्यू वाला फॉर्म किस प्रकार से भरना है मैं आपको एक एक चीज़ बताऊंगा। तो चलिए मैं आपको यह फॉर्म में क्या क्या कहां पर भरना है वो सारा कुछ बता देता हूं। तो सबसे पहले तिथि पूछ रहा है, तो जो डेट को आप फॉर्म जमा कीजिएगा वो डेट लिखना है और ये जो फॉर्म है कहाँ पर जमा करना है वो भी मैं वीडियो के आगे बताऊंगा। तो देखिए यहाँ पर आपसे आपका जिला पूछ रहा है, तो अपना जिला का नाम लिखना है, प्रखंड का नाम लिखना है, पंचायत का नाम लिखना है, गांव का नाम लिखना है। फिर नीचे आइएगा तो देखिए इस जगह जो है लाभुक का नाम पूछ रहा है, तो जिसके नाम से आवेदन करना चाहते हैं उनका नाम लिखना है। पिता या पति में से किसी एक का नाम लिखना है। लिंग में आप अगर पुरुष है तो पुरुष लिखना है, महिला है तो महिला लिखना है। ये हो गया। फिर यहाँ पर वर्ग श्रेणी पूछ रहा है, एसटी है तो एसटी, एससी है तो एससी, जो भी आप है उसमें टिक करना है। टिक करने के बाद जो है फिर यहाँ पर जन्म तिथि भरना है। फिर इस जगह जो है आपको अपना उम्र लिखना है, एज लिखना है कि उम्र कितना हुआ है। फिर जॉब कार्ड का नंबर आपको यहाँ पर डालना है। अगर आपको यह पता नहीं है कि जॉब कार्ड नंबर किस प्रकार से निकाला जाता है तो मेरा जो है एक वीडियो देख सकते हैं जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स पे मिल जाएगा। आपको जो है उसी प्रकार से अपना जॉब कार्ड नंबर निकाल लेना है और यहाँ पर लिखना है। फिर इधर जो है आपको अपना खाता संख्या लिखना है, बैंक खाता संख्या लिखना है, आईएफएससी कोड लिखना है, आधार कार्ड नंबर लिखना है, बैंक का नाम लिखना है, लाभुक का मोबाइल नंबर लिखना है। यह इम्पोर्टेंट है, मोबाइल नंबर आपको ज़रूर से ज़रूर लिखना है। फिर इधर जो है पारिवारिक विवरणी देना है, मुखिया का नाम लिखना है। फिर यहाँ पर सेकंड नंबर पे जो फैमिली है, परिवार है, उसका नाम लिखना है। तीसरा नंबर पर, चौथा नंबर पर आपको जो है सारे परिवार का नाम लिख देना है। यहाँ पर परिवार में जिनका भी जिनका नाम लिखिएगा उनका पिता का नाम, माता का नाम, जन्म तिथि, आवेदक के साथ संबंध। अगर आपको यह फॉर्म पूरा डिटेल में सीखना है कि किस प्रकार से डिटेल में भरे, एक एक चीज़ अगर जानना चाहते हैं तो आप मेरा पिछला वाला वीडियो देख सकते हैं, मैं फॉर्म के बारे में ही बनाया हूँ, उसका भी लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। अब चलते हैं आगे। देखिए यहाँ पर आय का स्रोत, तो आय का स्रोत पूछ रहा है। अगर आप कृषि करते हैं तो कृषि लिखना है, मजदूरी करते हैं तो मजदूरी लिखना है। वार्षिक आय पूछा जा रहा है तो एक साल में आपका इनकम कितना है, पचास हज़ार है तो पचास हज़ार, साठ है तो साठ हज़ार, जितना है वो लिखना है। वर्तमान का आवास की स्थिति, क्या आपके पास आवास है या नहीं, यहाँ पर आवास विहीन पूछ रहा है। अगर आपके पास आवास नहीं है तो हाँ पे क्लिक करना है, अगर है तो नहीं पे क्लिक करना है। फिर कच्चा आवास है या नहीं है, अगर कच्चा आवास है तो यहाँ पर हाँ पे क्लिक करना है, अगर है तो कितना कमरा है ये वाला यहाँ लिखना है, दो तीन चार जितना लिखना है। फिर पक्का आवास, तो यहाँ पर नहीं पे क्लिक करना है। अगर आपका पक्का आवास है तो ही कमरा का यहाँ पर डिटेल भरना है, नहीं है तो नहीं भरना है। फिर आपको नीचे आना है, आवास बनाए जाने वाले ज़मीन की विवरणी, प्लॉट संख्या पूछा जा रहा है, भूमि की प्राकृति अथवा यथा गैर मजरुआ रियायती वन भूमि अधिग्रहित भूमि जो है आपको यहाँ पर लिखना है। क्या भूमि विवादित है? अगर है तो हाँ, नहीं है तो नहीं पे क्लिक करना है। फिर इधर आते हैं, क्या आप आदिम जनजाति हैं, मतलब पी वी टी जी है, अगर है तो हाँ, नहीं है तो नहीं पे टिक करना है। क्या कानूनी तौर पर रिहा किए गए बंधुआ मजदूर है? अगर है तो हाँ, नहीं है तो नहीं पे टिक करना है। क्या आप दिव्यांग हैं? अगर है तो हाँ, नहीं है तो नहीं पे टिक करना है। क्या आप प्राकृतिक आपदा के शिकार, अगर है तो हाँ, नहीं है तो नहीं पे टिक करना है। फिर इधर देखिए, अगर आपको पहले जो है प्रधानमंत्री आवास योजना, बाबा साहेब भीमराव अंबेडकर योजना, बिरसा आवास योजना, इंदिरा आवास योजना इत्यादि का लाभ मिला है तो हाँ पे टिक करना है, नहीं मिला है तो नहीं पे टिक करना है। तो जैसा मैं बताया उस प्रकार से फॉर्म भरना है। अगर नहीं भर पाइएगा तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स पे फुल डिटेल वीडियो है, कहाँ पर क्या भरना है वो भी देख सकते हो। फिर नीचे में आते हैं, क्या परिवार में चार पहिया वाहन मछली पकड़ने वाली नाव है? अगर है तो हाँ, नहीं है तो नहीं पे टिक करना है। और मैं आपको एक चीज़ बता देता हूँ, देखिए अबुआ आवास में जितना भी अपडेट आएगा वो सबसे पहले देखने के लिए आप जो है इस चैनल को सब्सक्राइब भी करके रख लीजिएगा। फिर जो है यहाँ पर देखिए क्या लिखा हुआ है, क्या परिवार में तीन पहिया चार पहिया वाले यांत्रिकृत उपकरण है? अगर है तो हाँ, नहीं है तो नहीं। फिर देखिए इधर पूछा जा रहा है, क्या परिवार में कोई सदस्य सरकारी अर्ध सरकारी सेवारत सेवानिवृत्त नौकरी में है? अगर है तो हाँ, नहीं है तो नहीं पे करना है। क्या परिवार के कोई सदस्य चुनाव द्वारा जनप्रतिनिधि चयनित किया गया है? किया गया है तो हाँ, नहीं किया गया है तो नहीं पे टिक करना है। तो क्या परिवार में रेफ्रिजरेटर है? अगर है तो हाँ, नहीं है तो नहीं। फिर इधर जो इनकम टैक्स प्रोफेशनल टैक्स पूछा जा रहा है, अगर भर रहा तो है, नहीं तो नहीं पे टिक करना है। क्या परिवार के पास पाँच एकड़ या ज़्यादा सिंचित भूमि अगर है तो हाँ, नहीं है तो नहीं पे टिक करना है। फिर इधर जो है देखिए यहाँ पर सौ घोषणा पत्र मांगा जा रहा है, तो यहाँ पर आवेदक का साइन करा देना है। फिर इधर जो है तिथि, आवेदक, आवेदन संख्या तो छोड़ देना आपको, जिला का नाम, प्रखंड, पंचायत, गांव, लाभुक का नाम, पिता पति का नाम, वर्ग श्रेणी, ये सब में टिक करके जो आगे का प्रक्रिया कीजिएगा। जो नया इसमें जोड़ा गया, ये तीसरा पेज जोड़ा गया, तो इसमें देखिए क्या भराएगा। इसमें पूछा जा रहा है मनरेगा जॉब कार्ड की छाया प्रति अगर आप साथ में देते हैं सौ अभिप्रमाणित साइन उसमें करके, तो हाँ पे क्लिक करना है, नहीं देते तो नहीं पे क्लिक करना है। आवेदनकर्ता का आधार कार्ड की छाया प्रति, सारा चीज़ में आपका साइन होना चाहिए, सिग्नेचर होना चाहिए। देते हैं तो हाँ पे करना है, नहीं देते तो नहीं पे टिक करना है। फिर इधर जो है आपसे पूछा जा रहा है आवेदनकर्ता के वर्तमान में चलंत बैंक पासबुक की छाया प्रति अगर देते हैं तो हाँ, नहीं देते तो नहीं पे करना है। फिर यहाँ पर देखिए पारिवारिक विवरणी अगर आप देते हैं तो हाँ पे टिक करना है, नहीं देते तो नहीं पे टिक करना है।
तो फिर इधर जो है आवेदनकर्ता का चलन मोबाइल नंबर अगर देते हो तो हाँ पे क्लिक करना है, नहीं देते हो तो नहीं पे क्लिक करना है। फिर यहाँ पर जो है आवेदक का अंगूठा या हस्ताक्षर मांगा जा रहा है तो साइन कर देना है। और देखिए ये फॉर्म में जो है आपको कहीं एक जगह पे जैसे खाली जगह रहेगा मुखिया का साइन करा लेना है और जाकर जनता दरबार पे जमा कर देना है। आपको साथ में ही आवेदन करा लेना है। उसके बाद इसका जो है रिसीविंग भी आपको ले लेना है। बाद बाकी जो काम है आपका आगे क्या process होगा उसके बारे में भी वीडियो मैं बनाकर अपलोड कर दिया हूँ और जो भी अपडेट आएगा वो सारा का वीडियो आपको लगातार मिलता रहेगा। तो उसके लिए आप बने रहे बी हेल्पर यूट्यूब चैनल के साथ।